नमस्कार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आप देख रहें शंखनाद और यह है डबल डोज यानि मेरे और प्रत्यूश खरे के साथ अब शंखनाद हो चुका है शंखनाद इसले भी हो चुका है क्योंकि आज की रात कटे कटे सुबह का इंतजार हर किसी को है और सुब कल तीसरे चरण के लिए मतदान होना है यानि 69 सीटों पर वोट डाले जाएंगे और 69 सीटों पर जब वोट डाले जाएंगे तो उससे पहले दावों की बौचार है कि किसकी सबसे अच्छी सरकार है लेकिन उससे आगे वड़ते हुए अब यह हमला किया जा रहा है एक दू राजबादी पार्टी के राज में हिंदू पर वहिंदू त्योवारों पर नहीं मिलती थी और एद के वक्त में बकरीद के वक्त में बिजली मिलती थी यानि क्या फिर से हिंदू-मुस्लिम की एंट्री हो गई तीसरे चरण के चुनाओं से पहले ही सवाल ये भी उठेगा कि 440 वोल्ट के जटके से क्या एक बार फिर से बीजेपी चाहती है कि लाल गड़ का ये किला जहाँ पर पिछले पास दिनों से मैं और प्रत्यूश लगातार आप तक हर खबर भी पहुँचा रहे हैं दसका दंगल भी कर रहे हैं और शंखनात के साथ महाँ बहस भी कर रहे वहाँ पर भगवा लहर लाने की कोशिश में है क्या जा और देखिए 20 घंटे से भी कम का वक्त बचा है जब तीसरे चरण के लिए 60 सीटों के लिए जोर आजमाईश होगी यानि की मद्दान होगा सब कुछ जंता पर डिपेंड करता है लेकिन लगातार इस तीसरे चरण मे पारा किस ने चड़ाया इस लाल गड़ ने इस मैनपूरी ने इस सैफई ने इस करहल ने जहां से सीधे सीधे हुंकार भरी गई कि इस बार भी एक किला अभेद रहेगा ये अखले शादों की तरफ से कहा गया तो दूसी तरफ बीजेपी ने कहा कि इस बार करहल भी आमारा है लेकिं जैसा रोहित ने बताया कि हिंदू-मुसलमान की एंट्री सींम योगियाद इतनाद बार-बार कह रहे हैं हिंदू-पर-ते append point बिजली नहीं आती तो कहीं ना कहीं हिंदू काट खेला गया तो अखिलेश जादों कहते हैं कि साब चौथे चरण में बीजेपी का पूरी तरीके से सफाय हो जाएगा बीजेपी वोटों का धुरूमिकरन कर रही है लेकिन जनता इनके जहासे में नहीं आने वाली ये विकास के मद्दों से भट पैदा लेना चाहती है लेकिन अगर एंट्री अगर समाजवादी पार्टी की तरह से कराई जा रही है तो अखिलेश शादों जान बूच करके से वयान देते हैं ताकि यहां पर मुस्निम्वोटों का धुरूमिकरन हो तो सब कुछ चल रहा है इस चुनाओं में तीसरे चर तीसरे चरण के रण में कल 69 सीटों पर ओटर उमीदवारों की किस्मत का फैसला करेंगे लेकिन सब की नजर मैनपुरी की इसी करहल सीट पर लगी है जहां बाबा अपने चेले बगेल की जीत के लिए पूरी विसाद बिछा चुके हैं उदर बाबा ने बिजली के मुद्दे पर फिर अखले शियादों को 440 बोल्ट का जटका देते हुए आरोप लगाया कि समाजवादी सरकार में हिंदू तेवारों पर बिजली नहीं आती थी जबकि इदो और बक्रीट पर भरपूर आती थी बिजली की न कोई चाती है न मत है न मजब है सब को बिजली प्रियाप्त बिजली निर्वाद बिजली के लग्से को प्राप्त कर दिया बिजली आ रही है ना अगर काका गए हैं तो बाबा भी जाएंगे और काका का मदलब है काले कानून अगर काले कानून गए हैं तो उत्तप्रदेश के बाबा भी जाएंगे स्रीयम योगी ने तीसरे चरण की पोलिंग से ठीक पहले एक बार फिर दंगा राज और गुंडा राज को लेकर समाजवादी पार्टी को घेरा तो अखिले शियादों ने दावाठों का कि चोथे चरण के बाद ही वो बाबा की लखनों से विदाई कर देंगे और इस बार सूनने हो जाएंगे जब बोट पड़ेगा और गर्मी निकालने वालों के इस बार जनता भाब निकाल देगी भाब अब देखना है कि करहल की रेस साइकल जीती है या पिर कमल खिलता है बीरो रिपोर्ट जी मीडिया सुरह आपने देखे सीधे सीधे ये कहा जा रहा है कि हिंदूों के परतेवार पर बिजली नहीं आती थी समाजवादी पार्टी के सरकार में और बखरीद और इद में बिजली आती थी 80-20 का फॉर्मूला निकाला जाता है मैमानों से मिलिये सीधा करते हैं सवालों से शंखनाद मैमान जो मैं से जोड़ रहे हैं आलोक मिश्रा है बीजेपी से आनन्द पांड है समाजवादी पार्टी से आकाश राटोर है आम आदमी पार्टी से थोड़ी दर में कॉंग्रेस के साथी भी आ जाएंगे स्वागत तो है लेकिन मुझे थोड़ा सा एक जवाब जानकारी चाहिए मुझे और प्रत्यूश को थोड़ा अपने आपको दुरूस्त करना है आलोक मिश्रा साथ बीजेपी आपकी सरकार आपको पता है सबका साथ सबका विकाष सबका बिस्वास मूल्मंद्र के साथ पूरी पच्शी स करोड पूरे उत्तर बिदेश की सरकार सभी लोगों की सरकार कि पिछली सरकार के समय में हिंदू पर तैवारों के समय में बिजली नहीं आती थी क्या दिपावली में पूरा यूपी 24 घंटे अंधकार में रहता था होली में पूरा यूपी 24 घंटे अंधकार में रहता था क्या दुरगापुजा में दशरा में पूरा यूपी अंधकार म कि सरकार निभी जरीधी दिए थे हमारी सरकार मैं पूरे उत्तरब देश में समार रूप से आप पता कर लिजिये हार ने तो एक जांकारी और देदीजैं तब आप की सरकार ने बिजली दुरुस्त कर दिया ना कितने kolah kutik जल्दी से समाझ वाओ ती पार्टी से आनंपडे जी आनी कि आपकी सरकार के समय में इतना भैद्बाव चराम पर आपकी सरकारी समय में हिंदू पर तेवारों पर अंधकार में यूपी था ये बीजेपी कह रही है ये बीजेपी तो कह रही है लेकिन आप लोगों ने भी देखा होगा कि हर तेवार पर चाक चौबत ब्यबस्ता रहती थी चाहे वो हिंदू का हो चाहे मुसल्मान का हो किसी भी ब्रादिक कि यारोप क्यों लगा चुनिंदा जिलों में ही बिजली आया करती थी जहां चार गिने चुने जिले थे जहां पर बिजली चौबिस गंटे नहीं बीस से बाइस गंटे आते थी बागी जंगों पर बारा तेरा गंटे यह कि यह पतर बिजली की यतनी विवस्था नहीं थी अच्छा अचा हमारी सप्षक चाहिं नहीं कि आपके समय में विवस्था थी और यूपी के 75 जिलों में से ऐसे वी आईपी जिले चुनिंदा थे आधा धरजन के आसपास वी आईपी जिले थे जहां के लोग बंबं रहते थे कि भाई या बिजली 20 गंटे आ रहे हैं बागी जगों पर 13 गंटे 14 गंटे 15 गंटे ये क्यों कि ये जा लीजी कि किस तरह से समाजवादी पार्टी पर हमला जा रही है और फिर से सियम योगी ने दरसल समाजवादी पार्टी को आतंकवादी कहा है और अरतंकवादी कनेक्शन को लेकर सियम योगी ने बड़ा हमला बोला है नाम समाजवादी काम आतंकवादी आहमदाबाद ब्लास्ट मामले को लेकर ये हमला बोला है S.P. लेथा के बेटे को फार्सी के सजा मिली है धमाकों के दोशी का पिता मुलायम का करीबी है सुनिए क्या कुछ कहा C.M. योगी ने और इसी सवाल के साथ वापसा रहे इन लोगों के नाम और काम में भारी अंतर है नाम तो समाजवादी है लेकिन काम आतंगवादी है सोच परिवारवादी है कल गुजराद की एमदाबाद की एक न्याले ने गुजराद के सीरियल बम बलास्ट में 38 आतंगवादियों को फासी की सजा और आजीवन का रावास की सजा सुनाई है भाई हो बेनो उसमें से कुछ आतंगवादियों का समन्द उत्तर प्रदेश के आजमगड़ से हुई है और उत्तर प्रदेश के आजमगड़ से जिस आतंगवादी का समन्द है उसमें से एक आतंगवादी समाजवादी पार्टी के मुखिया के साथ फोटों के चागर के समाजवादी पार्टी का परचार भी कर रहा है पर फिर से आरोप लग रहा है कि आपकी पार्टी आतंकियों को बचाने वाले पार्टी है एमदाबा सीरियल ब्लास्ट केस में जो कोट ने सजा सुनाई है मिर्तियु दंड फांसी की उसमें जो एक आतंकी है उसके पिता समाजवादी पार्टी से चुड़े रहे है अब यही बात बीजेपी कह रहे है कि देख लो यह पार्टी का चैरा चरित रहे और आसीस मिसरा जो जाए मिस्ट टैनी जी के बेटे हैं किसानों को कुछलने वाले वो किसके करीब हैं योगी जी के या मोदी जी के तो आप यह ने वो आजमगरवाले उनका इस थी बाद गड़ वाले आतंकी जिसको सजा हुई है उसके पिता का किनिक्शन इस पर सवाजवाली पार्टी कुछ नहीं कहेगी नहीं कभी रहा होगा अगर पार्टी में अगर हाँ आतंक बादी का बाप यह तो आपकी पार्टी तो कई बार यह कहती है कि यह जो सरकार है यह जाती विशेस अधर्म विशेस देखकर कारवाई करती है अगर किसी मुस्लिम को पकड़ा जाता है अगर इसको स्टीफ, SIT या एंटी टेर्रिरिस्ट स्कॉट टीम का अगर पकड़ती है उससे तो यार उप कहा था कि जान मुझकी चुकिए वह मुस्लिम इसलेए पकड़ा जा रहा है नहीं मुस्लिम भी पकड़ती है और ब्रहुडों पर बहुत कारवाहर में कारवाहर है आगर भीकास में सबसे नहीं हुए लेकिन आप अगर समाजवादी कनेक्शन निकालते हैं तो यह कहते हैं आशीष मिस्रा आशीष मिस्रा के पिता क्या थे आशीष मिस्रा थे खुद बिजेश च्टउचते थे अगर किसी जो ब्यक्ति अगर अपराद करेगा तो अपरादी से उसी ब्यक्ति को मिलेगे आख़ो RAFA में को छाल नांताabil हैं क्यों शाल रहाएं कि आपके सरकार में ही लगातार आरोप लगे हैं कि आपने कई आतंकियों को कई गुनेगारों को द्रसल तुरंच वापस करके बाहर निकाल दिया तो आरोप लगाना तो लोगा काम है मुदफर नगर दंगे में क्या हुआ था आजम खान पर क्या आरोप लगे थे तो उन पर कारवाई कर रहे हैं शिपाल यादव को लेकर अखलेश यादव पर योगी आदितनाथ ने तंज कसा आतंकियों को सिर पर बिठाती है समाझवाजी प रहा है आप अन्वान कर सकते हैं समाझवादी पार्टी की मनसा क्या है यानि वे अपने चाचा को कुरसी नहीं देते हैं स्विपाल को लेकिन आतंकबादियों को अपने सिर में ढोने का काम करते हैं जिससे प्रदेश की निर्दोस जंता के जीवन के साथ खिलवाड कर सके और हमारी सरकार इसलिए इसको परदास्त नहीं करेगी तो देखे किस तरह से लगातार यहाँ पर अब समाझवादी पार्टी पर चाचा को लेकर भी हमला बोला जा रहा है बहराल कॉंग्रेस भी जूट चुके मैं से कॉंग्रेस को तो मतलब नहीं होगा कि चाचा को सम्मा के बीच में बिल्कुल सम्मान मिला है कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी या कारिकरता कहीं भी चाहें उनको पूरता है जनता सम्मान देती है उन्हें ख़देड़ती कभी नहीं है जिस तरीके से आपने देखा है चाहें बीजेपी पार्टी के हो सत्ता पच्छ पार्टी और उनको मारके भगाया हुआ है। लेकिन आप पर तो आरोप यह लग रहा है कि महनपुरी में तीन सीट पर उमिद्वार उता रहे हैं, आपके उमिद्वार तो पजार करने निकले जिए नहीं, बड़ी दिक्कत है कि उतने कारेकरता नहीं जूट रहा है। कारे करता कुछ नहीं है यह पार्टी हाई कमान का जो भी निर्देश तरह है कि घर के अंदर नहीं बैट जाओ यह हमारी पुरानी सोच रही है जो नीतिया रही है कि बड़े जो भी है मतलब राष्टे निता है उनको सम्मान दिया है परचार कर देखा नहीं देखा नहीं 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 देखा तभी पूच रहो पास दिन समय हूँ नहीं देखा यहां तो जो जो राजमाईश हमने देखी समाजवादी पार्टी और बीजेपी के अमिद्वारों में देखी है कॉइश का कोई नुमाइंदा कोई हमें उम्मिद्वार बाहर ऐसा नजर नहीं आए कि वो पूरे जोर सोर से परचार करें हम भी कवर करते ना जलतवा करते हम हाई कमान की क्या स्टेटेजी हमें संजाइयेगा नी ऐसे कूई कि नहीं है ऩर गवांने के बाद गठबंदन ना होने के बाद आमारी पार्टी जो है आपने देखा हो किसी पार्टी से अफंदन नहीं करती है अर इस पार आपके पार आपके पार टे लेकर डाये जो है। तो वही तो करें आपके पास वेरिफाइड को कंटेस्ट करने वाले आपको कंडेट नी मिल पाए अब चुनाओ आयो तेको मैंन पुरी के सरदर की बात करें तो वनों चारे करें और सारी कांग्रेस की तरह सरेंडर कर दिया नहीं सरेंडर नहीं कर दिया हम लोग साव सभी पाए पेपर पूरे हो गए थे लेकिन बड़ी कबरेकारी है वो बता रहेता हो में आपको कि देखिए अमिच्छा ने किस तरह से अब धारा 370 को गोद में लेकर घूमते थे विपक्षी दल ये लोग बच्चे की तरह धारा 370 से प्यार करते थे बीजेपी सरकार आई तो धारा 370 हट गई हटा दिया भीजेपी ने और कश्मीर को हम देश का अंग मानते हैं ये कहना अमिच्छा का सुनवाते एक बर आपको अमिच्छा ने और क्या कुज़ कहा मुझे बताओ कश्मीर देश का भीमन है या नहीं है कश्मीर हमारा है या नहीं है कि सब्सक्राइब कॉंग्रेस एक बच्चे की जरह 13370 को भोदी में बिढ़ाए हुई तो इससे पहले आप ने देखा कि यूपी के चुनाव परचार में सर्जिकल स्ट्राइक एर श्ट्राइक की एंट्री हुई और उसके बाद अब 13370 की बात हो रही है जो बीजेपी कह रहे है कि बाकी विपक्षी पार्टियां इसको लिए गोद में गुंती थी हमारी सरकार आई तो हमने इसे निकाल कर हटा दिया सवाल है कि यूपी के चुनाव में इन सब की एंट्री क्यों हुई क्यों कराई गई समाजवादी पार्टी को आकर क्यों बार बार आतंक्यों के मसले पर बीजेपी घेर रही है एक छोड़ा सा ब्रेक ब्रेक के बाद भी शंखनाद में ये बहत जा रही है तो ब्रेक के बाद एक फिर से आप सभी का स्वागत है आप देख रहे हैं शंकनाद ब्रेक पी जाने से पहले हमने दिखाया था कि अमिर्चा ने का था कि 370 को लेकर ये गोद में घूम रहे थे कौन विपक्ची कॉंग्रेस एस्पी बीएसपी और 370 खत्म किस ने किया बी करना क्या वैसे मैं बीजेपी से समझू से पहले समाजवादी पाटी से समझूंगा वैसे 370-370 बार-बार मुद्दा लेकर आपको घेरा जाता है कि आपके रास्ट प्रेम में जो है थोड़ी सी कमी है तो यह बताई ना 370 पर आपके स्टैंड के है पहले स्टैंड बता द केरिख अपने देश का हिससा पना एक तिरंगा कश्मीर में हैं वहां थो जंडे नहीं है तो इस बाद से भी आप डिसेगरी करते हैं तो आपना मत था उसका फाका तरॉट नहीं तो कह रहे है तभी तो आपको कह रहें देशमीर हूदी इनोह थो तो अभी भी होता ही रखे क्या कर लिया था आपने दो जंडे अच्छा लगते थे हम थोड़ी रखे हुए थे खुल के अभी तक इनके स्टेंड नहीं आ पा रहा है अग्रेश यादो ने उस वक्त ये कहा था कि ये समयधान की हत्या है और समयधानिक तरीके साथ है अब पढ छनारदन दिवेदी से ले करके दिपेंदर सिंग उड़ा यह तमाम नेताओं ने कहा था आपकी हदिती सेंग रैबराणी वाली यह तो बीजेपी में आगे तमाम नेताओं ने कहा था बहुत अच्छा और लि governments और एज्दन दिवेदी ने तो यहां तक आधा था एक एक हम सिक भूल थी जितने सालों पहले हुई जिसको आज सुधारा गया ये कॉंग्रेस है 370 पर आप कहते हैं 370 को क्यों मुद्दा बना रहे हैं वो नहीं एक अच्छा रहा है कि 370 जो हुआ है वो पार्टी ने भी एकसेप्ट किया था बिरोध नहीं किया था बिरोध नहीं किया पार्टी के मुझे लग रहा है कि सैद आपको हो सकता है कि जानकारी नहीं हो कॉंग्रेस ने अपना जो स्टैंड रखा लोगसबार राज्यसबा में ये कहा कि आपने पसंद कर रहे होंगे ये भी उन्हें ने दाव में शामिल है जो चाहते थे कि हट जाए चलिए अच्छ में पीटते रहेंगे क्या यूपी में आप यूपी की बात करेंगे या 370 सर्जिकल स्ट्राइक एर इस्ट्राइक जाएंगे जिन्ना को लेके कौन आया जिन्ना को लेके घलेजी आये उत्तर बिदेश में अगर मुसलिम हिंदू करने वाले कोई हैं तो ये समाजबादी है मैंनपुरी में दस होस्पिटल खोलने की बारी अर्टर कोरोना हम यहां पर हड डिस्ट्रिक में दस सूपर स्पैसिलेटी अश्पिताल खूलेंगे इसकी तयारी बोला आपने नहीं बोला आपको अस्पिताल नहीं आपको मंदिर पर वोटों का बटवारा चाहिए अब मंदिर की भी बात कर एकर अगर बीचपी जबाब है आपके बास तो बताइए यहां पर दर्शकों को पर जनबद मेंपुरी नहारे बड़े अच्छे लगते हैं अपकी बारी अपकी बारी यहां पर जिलाच चिस्टाल है यहां पर कैंसर का मरी बहुत ज्यादा आते थे यहां पर मशीने रखवाई थी उन मसीनों को मैंपुरी जनबद से सेफ़ा ही ले जाने वाले यह समाजब पर जिलाच भी तरफ़ाई तो अब आप देख लिए इनसे सब्सक्राइब बेदर नियां डॉक्तर मौजूद नहीं है उस्पीटल में डॉक्तर नहीं है चेक अप करने वाले नहीं है और इंस्रूमेंट भी नहीं है अगर आप इस्ट्रेश्ट नहीं है और बार बड़े जो भी विकासकार नहीं किया यहाँ पर आपको जो भी विकासकार देखेगा सेफ़ाई में डिकास कारी दिखा कि और दिखा हैं इंजिनेरी कॉलेज सरकारी में किसकी कि दैना मिलिटरी हॉस्पिटल किसकी दैना सैलिक किसकी दैना सब्सक्राइब कर दिया है यहां पर काम करें लेकिन आप देखें तो समाजवादी पार्टी में धरातल पर काम नहीं किया अगर समाजवादी पार्टी चाहती देखो इंसान इंसान के लिए करता है जानवर जानवर का इतैसी होता है समाजवादी पार्टी चाहती तो पांच-पांच साल बाद इनके सरगार चलते रही तो मैंनपूरी में युवाव के लिए ऐसा रोजगार ले आती कि पविश्य त कि यहां पर लगाई है फूट प्रोसेसिंग यूनिट आपने यहां पर लगाई है कोई भी आलू की चिप्स की फैक्टरी में लगा आप समझें आया आप समझ में आया आया वैसे वह बहूत अच्री बात आपने कहीं लगनी चाहिए अभी दखते चाहिए आपलों करते क्या द्खतर आप में बोचाव काई आपको लगता था यादव लेंड हो गया यादव ल कि आपस के जिले हैं अलू में नंबर वन हैं यहां का आलू अमेरिका बाहन से खिब साते हैं तब जाकर यहां पर खाया आते हैं पांच रुपए के ख्लो आलू यहां पर विक्ता है और पर 500 पर सरेंडर हो गई है अपके सरकार चली नहीं समझे अर्य है इनसे गल्ती ओगई इन्होंने कामी नहीं किया पांस साल में क्या कोशिश कर ली कितनी फैक्री खोल दी मुझे दिखा दीजिए भारत सरकार ने तो देनिंटन अधर दश्क 25500 में कशॉंटन में जर्फिए ने काउज करेंगे जोब काम करें गए dreiश्डू का ऐसन दो करें अनस्दान हम दोतना किसम अकम करें गवबर्मनमिंट अबरें क meant फैक मंदी एह अपने अपन जिया गया एक है कि यहां कि यहां पर आपके उपर सवाल उठता है ना कि आपके साशनकाल में रोजगार सबसे बड़ा मुद्दा है बिरुजगारी बहुत है लगा दितने सर फैक्टरी यहां की लोगों को मिल जाता नहीं सोचाता है क्या है सरकार 2017 सबस्टा में आई 2019 से दुरभाग कि बस कोरोना अगया जिससे अभी तक बरतमान पर चलाएं को चीज़ नहीं हो और यह ना को रही है ना को अब देखा यह भी रोग देखा यहां भी रोग देते यह महारे नेता घर बैटके पर चार करेंगे चुना आपको ने पर बि वो मुंडी वो सिर नजर नहीं आता हाथ फेला करके आपसे नौकरी मांगता और बीजी पी प्रबक्ता ये बता दें कितने नौकरी आप देंगे कितने किसे मेले ही और भी उहां नोपर नेका प्राइवेट सेक्टर को बहुत नुकसान हुआ कोरोना की वज़े से और उस बात को मानना पड़ेगा कि प्राइवेट सेक्टर को नुकसान पहुचा चुकि सब बन था लोग घरों में कैत थे फिर से रिवाइव होने की कोशिश हो रही है और उम्मीद करते हैं कि आने बाले कुछ सालों में वो रि हमें कोई कौन किस पार्टी से बस हमारी उम्मर निकलती जा रही है कभाई की वेकेंसी और जब वेकेंसी के लिए वो आवेदं करते हैं परिक्षा देते हैं रिजल्ट ही नहीं आता एरफोर्स का रिजल्ट ही आए अब बताईए देखिए जो भी चीज है अभी वो हम नौकरी दे रहा हैं पूरी पार दस्ता के साथ हैं जिसकी सब्सक्राइब नौकरियों में नौकरियों में लेकिन यह कौन है जो इंतिजार कर रहे हैं उनकी उम्र जा रही है आर्मी में आर्मी में एंट्री के लिए भी एक आयू वर्ग होता है वो वर्गिन का निकल रहा है क्योंकि तीन साल से करेंसे ही नहीं मिल पाई बुड़े हो जाएंगे तब आप इसाथ नहीं दे सकते हमारी क्या गलती यानि कि जो गेम इनोंने खेला जो अब तक चलता है कोई आप खेलेंगे और बताएंगे कि आप से अलग हैं हमने बहतर क्या बहतर किया यही तो बताईए लोगों को चाप बहतर किया आपके रहें कि कमय आएगा तो देंगे वो समय कब आएगा हिंदुस्तान का नौजवान बूश्रा वो समय कब आएगा नौकरी दे दीजे और कुछ ने चाहिए जी जाए सरकार बना लेजे हमें नौकरी देदी पहतर कहां से देंगे भाई ये तो आपने केंद्र सरकारी योजना गिनाते हैं रास सरकारी कोई योजना नहीं है उजिवला गरा देंगे वह पास क्या फर्मूला है कि आप आएंगे तो बदल देंगे जाडू की छड़ी बतानी जाडू की छड़ी मुनाएंगे हमें ऐसी विवस्ता लेकर आएंगे कि युवा को रोजगार मेले और जब तक रोजगार नहीं मेलेगा तो पांच हजार रुपया प्रती महिना उसे बिरोजगारी भत्ता देंगे महिलाए जो हैं साठ साल से इमार पी देने पर दो आपके दिल्ली में जो सरकार है प्रता के साथ एक फ्री देरी हैं आप कहरें ने कि बहुत अच्छी सुविदा दे रहे हैं यहां पर आके सब कुछ बदल देंगे कितने हॉस्पिटल बनवाएं आपने बता दीजे पिछले साथ साल में कि उत्तर प्रदेश का राजसान का बिहार का लोग इलाज करने दिल्ली जाते हैं इराज कराने के लिए तो दिल्ली का बेवस्ता किसने है ठीक है आप दोनों तो एक साथ कब एक हो जाएंगे पता नहीं चलेगा दिल्ली में उधारन लोगो ने देख लिया है मुस्कुराएं यहां पर लोग एक ही हो जाएंगे लोग जानते हैं यूपी में क्या पूरे देश भर के राज्यों में जिल्लों में जितने भी काम हुएं वो कॉंग्रेस ने किये हैं ऐसा क्या हो गया कि इतने काम अगर कॉंग्रेस ने किये तो कॉंग्रेस आज जूज रही है यहां तो 30 साल से जूज रही है क्या ऐसा कर दिया आपने काउं सा गुला कर दिया बता दीजिये 32 साल हो गए हैं उत्तर परदेश में कांटे पार्टी अभी नहीं आयी है है और हमको मौका नहीं मिला है ये आपका संखाना और समीर सकम्ष यह सर राजिये पार्टी आ रही है उत्तर परदेश की समाजबादी पार्टी है बसपा पार्टी राजिये पार्टी है इन्हों ने जो पहले बादे किये फिर उसके बाद पूरे नहीं किये कॉंग्रेश पूरी तरीके से उत्तर परदेश से दप्ती चलिए इस पर कॉंटरिशन है इस पर अगर इन्होंने पूरा नहीं किया तो आपको अधरा चाहिए था आप्शन बन जाते फिर यानि आप भी जनता के लिए उनका विकल्प नहीं है नहीं सर आप बत्तिस साल पहले की बात करें युक्तर परदेश में जितना भी बिकास हुआ है जितना भी पार्टी से भी मेंट् जनता ने क्यों रिजेक्ट करने बेकास कार तो हम जूटे बादे करके जूटी जूटी बादे उसका मिस्काइट करके जनता को जो जीत लिया चला कब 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 इस वारा अच्छा चलिए मेरे पास वक्त इतना ही है लेकिन अगर यह जूटे वाइदे कर रहे तो मैं जात पावर आपके हाथ में और उसके बाद पावर एक पॉलिटिकल पाटी के हाथ में होगी जो पावर तक सरकार चलाएगी जिससे आपको कई सारी उम्मीद है इसलिए सोच समझ करके वोट कीजेगा कल तीसे चरण में यहाँ पर मद्दान होना है घर से निकलिएगा जरूर मद्दान कीजेगा लेकिन आपको बता दे कि अभी छोटे से ब्रेक के बाद मैं और रोहित रंजन दोनों वापस लोट रहे फिर एक घंटे की बैस होगी कुछ और सुलकते सवाल होंगे फॉरण वापस आरे